देन यहाँ पे एक और चीज़ समझनी है तुमको। वैसे तो NCERT में क्या किया है, यहाँ से अगला पैराग्राफ शुरू कर दिया है, what is light reaction, but actually ना अभी लाइट रिएक्शन शुरू नहीं हुई है। ये जो पैराग्राफ है ना, इसके ब्रैकेट में तुम लिखो अरेंजमेंट ऑफ Pigments. इसमें तुमको ये बताया है, ये जिन Pigments की मैं बात कर रही हूँ, फोटोसिंथेटिक Pigments की, वो Pigments किस तरह से अरेंज होते हैं। अभी मैंने बताया ना आपको किस तरह से अरेंज होते हैं, कि एक अकेला नहीं है बल्कि एक ग्रुप में है। तो इस अरेंजमेंट को बोलते हैं बच्चों Photosystem. यानी अगर तुम इमेजिन करो, इसको कैसे इमेजिन करोगे तुम कि अगर ये क्लोरोप्लास्ट है तो ये जो मैंने एक डॉट बनाया है ना, ये एक डॉट अकेले क्लोरोफिल ए का डॉट नहीं है, इस एक डॉट में सौ से ज़्यादा Pigments हैं, जिसमें से एक है क्लोरोफिल ए और उसको घेरे हुए हैं accessory pigment. तो एक डॉट एक pigment को नहीं बताता, एक डॉट एक बंच ऑफ Pigments को बताता है और उसको नाम देते हैं Photosystem. इसके लिए मुझे एक बड़ा अच्छा सा डायग्राम मिला जिससे तुम चीज़ें इमेजिन कर सकते हो। देखो, अगर ये क्लोरोप्लास्ट है, उसका ग्रेना है, थाइलेकॉइड है, तो थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन देख रहे हैं हम। आपको मैंने शुरू में बताया था कि cell में जितनी भी मेम्ब्रेन्स होती हैं सब फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को फॉलो करती हैं। सेल मेम्ब्रेन भी लिपिड बाई लेयर की बनी है, माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन भी, क्लोरोप्लास्ट की मेम्ब्रेन, इवन क्लोरोप्लास्ट के अंदर अगर थाइलेकॉइड को आप मेम्ब्रेनस बना रहे हो तो वो भी लिपिड बाई लेयर की ही बनी है। तो अगर मैं थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन को देख रही हूँ तो थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में देखो ये तो फॉस्फोलिपिड्स दिख रहे हैं बाई लेयर की फॉर्म में, बीच बीच में कुछ प्रोटीन चैनल्स भी होंगे। प्लस ये क्या दिख रहा है आपको, ये वो जो एक डॉट बता रही थी ना मैं वहाँ पे, वो डॉट दिख रहा है आपको। वो डॉट एक अकेला pigment नहीं है बल्कि एक ग्रुप ऑफ pigment है जिसको आप कहेंगे Photosystem. क्या कहेंगे? Photosystem. समझ में आ गई क्या बात? इस Photosystem में कोई एक मॉलिक्यूल बिहेव करेगा क्लोरोफिल ए की तरह। देखो क्लोरोफिल ए कितना कॉम्प्लेक्स है, मैंने आपको शुरू में अभी क्या कहा था कि जो pigment है, क्लोरो कोई भी एक pigment है वो एक तरीके का एक सब्सटेंस होता है जो सी एच ओ मैग्नीशियम वगैरह बहुत सारे एटम से बना है। तो देखो क्लोरोफिल, ये क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर है बच्चों, कितना कितने सारे इसमें कार्बन एटम्स हैं, रिंग्स हैं, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है। और सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली बात कि जो क्लोरोफिल pigment है उसमें एक रिंग स्ट्रक्चर होता है, एक पोरफायरिन हेड होता है, उसके सेंटर में मैग्नीशियम होता है। मिनरल न्यूट्रिशन चैप्टर हट गया ना, तो वहाँ पर दे रखा है कि जैसे हम बोलते हैं हमारे हीमोग्लोबिन को आयरन चाहिए, वैसे ही प्लांट्स में क्लोरोफिल को मैग्नीशियम चाहिए। अगर किसी सॉइल में मैग्नीशियम की कमी होगी तो प्लांट अपने लिए क्लोरोफिल नहीं बना पाएगा। Magnesium is essential for the structure of chlorophyll. ठीक है, इस पॉइंट को तुम लिख लो अपनी NCERT में, कहीं भी लिख लो, ये जहाँ पर पैराग्राफ खत्म हुआ है वहाँ पर एक नोट डाल के लिख दो, magnesium is present is present in the porphyrin head of, porphyrin head फिर भी तुमसे कोई नहीं पूछेगा, पोरफायरिन हेड ऑफ क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल कोई एक एलिमेंट नहीं है अकेला कि भाई कार्बन एटम है या क्या है। क्लोरोफिल एक अच्छा खासा कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, एक सब्सटेंस, एक कंपाउंड है जिसका स्ट्रक्चर मैंने तुमको दिखाया। स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन नहीं आएंगे, तुम्हें बस इतना सा ध्यान रखना है उसके स्ट्रक्चर में। ऐसा लग रहा है क्या कि क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर एक टेडपोल की तरह है जिसमें हेड है और टेल है, और हेड के सेंटर में कौन लगा हुआ है, मैग्नीशियम। ठीक है, देखो नाइट्रोजन एटम्स भी हैं, ये सब चाहिए होता है क्लोरो। और यहाँ पे तो ये भी बता रखा है कि क्लोरोफिल ए में यहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप होता है और बी में यहाँ पर सी एच ओ ग्रुप होता है, बस इतना सा फर्क होता है ए और बी में, बाकी पूरा स्ट्रक्चर मैक्सिमम सेम होता है। ठीक है, क्लियर। तो, तो आपसे यहाँ पर क्या पूछा है, क्या बताया आपको, अरेंजमेंट बताया इन Pigments का कि ये जो अरेंजमेंट है थाइलेकॉइड की, ये थाइलेकॉइड है, ऐसे बीच में ल्यूमेन है, ये उसकी मेम्ब्रेन है। तो इस मेम्ब्रेन पर Photosystem जो है वो एक Pigments का बंच है। यहाँ क्या लिखा है देखो, यहाँ लिखा है लाइट रिएक्शन और द फोटोकेमिकल फेज, वापस आया ये वर्ड, इंक्लूड्स। क्या होता है लाइट रिएक्शन में, मैंने बताया था लाइट को एब्जॉर्ब करेंगे, साथ में ये अभी तक हमने डिटेल में डिस्कस नहीं किया, सिर्फ शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि लाइट रिएक्शन में एक ऐसा इवेंट होगा जहाँ पर वाटर की स्प्लिटिंग होगी जिसकी वजह से ऑक्सीजन रिलीज होगा। ठीक है, तो ये तीनों चीज़ें तो होंगी होंगी, plus formation of ATP and NADPH, सबसे इंपॉर्टेंट, जिससे डार्क रिएक्शन होगी। ठीक है, ये सारे लाइट रिएक्शन के इवेंट्स हैं। तो several protein complexes are involve in this process. The pigments are organised, pigment individually अकेला नहीं है, pigments are organised into two discrete photochemical light harvesting complex within the photosystem. क्या लिखा है ये समझना कि अगर हम NCERT में ना ये एक डायग्राम दिया है तुमको, इस डायग्राम में इस चीज़ को दिखाया है, इस Photosystem को दिखाया है कि किसी भी Photosystem में क्या होता है, एक तो रिएक्शन सेंटर होता है, उसको तुम लिख लो क्लोरोफिल ए, एक ही होता है। अगर यहाँ पे 100-200 molecules हैं तो रिएक्शन सेंटर एक अकेला बहुत है, क्लोरोफिल ए का एक ही pigment, एक ही मॉलिक्यूल होगा। ठीक है, और बाकी जितने भी हैं वो सब कौन है, वो सब हैं, इनको लिख दो accessory pigments. ये सब कौन है, accessory pigments. ठीक है, तो इन accessory pigments को बोलते हैं बच्चों Antennae. ये एक तरह से एक्स्ट्रा वेवलेंथ को, जैसे पहले के ज़माने में होता था ना, अभी भी टीवी प्रॉपरली सिग्नल्स पकड़े उसके लिए एंटीना होता है, तो वो सिग्नल्स पकड़ के प्रॉपर हमको टेलीकास्ट करता है। तो वैसे ही ये accessory pigment किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं, एंटीना की तरह। जबकि क्लोरोफिल ए जो कि क्या है, Chief pigment है, उसको कहते हैं रिएक्शन सेंटर।
क्योंकि ये मेन Photosynthesis की लाइट रिएक्शन को शुरू करवाएगा, भी बताऊंगी कैसे, ठीक है। तो इस पूरे को ध्यान रखना। अच्छा रुको, अब ये जो Antennae मॉलिक्यूल है, ये Antennae क्या कर रहे हैं, लाइट को पकड़ पकड़ के इसको दे रहे हैं ना, तो इनको एलएचसी भी बोलते हैं, Light Harvesting Complex. क्या बोलते हैं, एलएचसी। और एलएचसी प्लस Reaction centre, यहाँ लिख देती हूँ मैं, एलएचसी यानी कि एंटीना प्लस Reaction centre यानी कि chief pigment. Now you very well know कि इसमें आता है क्लोरोफिल ए, इसमें आता है chlorophyll B, carotenoid and xanthophylls, ठीक है। तो इनको मिलाकर क्या कहते हैं, इन दोनों को मिलाकर कहते हैं Photosystem. थोड़ा सा फर्क है, ज़्यादा नहीं। वैसे कई बार तो Photosystem और एलएचसी सिनोनिम की तरह यूज हो जाते हैं, क्योंकि एक Photosystem में एक एलएचसी में क्या है, हंड्रेड्स ऑफ accessory Pigments ही तो हैं, Reaction centre तो एक ही है, बट वो एक ही बहुत ज़रूरी है। जैसे बोलते हैं ना, किसी भी टीम को लीड करने के लिए एक लीडर तो होना ज़रूरी है, वरना सब लोग बिखर जाएंगे, किसी को पता ही नहीं होगा कि किसको क्या करना है। तो वैसे ही यहाँ पर लीडर सिर्फ एक ही है, that is the Reaction centre, but उसको सराउंड करे हुए बहुत सारे क्या हैं, accessory Pigments, और इस कॉम्प्लेक्स को बोलते हैं Photosystem या LHC, Light Harvesting Complex. तो यहाँ क्या लिखा है, अब उसमें भी ये फर्स्ट सेकंड क्या आ गए भाई, Light Harvesting Complex तो हमें समझ में आ गया। फर्स्ट सेकंड का क्या मतलब है, ये एक्चुअली तुम्हारी NCERT में दिया नहीं बच्चों, बट एक साइंटिस्ट थे Emerson, तो Emerson है ना अपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे Photosynthesis पर, वो अलग अलग मोनोक्रोमैटिक लाइट डाल के देख रहे थे, जैसे वॉयलेट कलर की लाइट, इंडिगो, ब्लू, रेड, अलग अलग कलर की लाइट डाल के देखते थे कि कौन सी लाइट के क्या इफेक्ट हो रहे हैं प्लांट्स पे। तो उन्होंने कुछ ऐसा ऑब्जर्व किया अपने उन एक्सपेरिमेंट्स में कि उनको लगा कि यार ये जो Photosystems की बात हो रही है ना, तो ये Photosystems भी दो तरह के हैं प्लांट के अंदर, ठीक है। दो तरह के कैसे, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है उन दो Photosystems में, सिर्फ उन्होंने कहा अपने एक्सपेरिमेंट्स के बेसिस पर कंक्लूजन निकाला कि जो दो तरह के Photosystems मैं बता रहा हूँ उसमें एक Photosystem में जो Reaction centre है क्लोरोफिल ए वो है 680 नैनोमीटर वाला, और दूसरे Photosystem में जो Reaction centre है क्लोरोफिल ए वो है 700 नैनोमीटर वाला। यानी एक तरह से क्लोरोफिल ए के कोई सब टाइप नहीं पढ़ते हम, but according to Emerson chlorophyll A के दो सब टाइप्स होते हैं। एक वो क्लोरोफिल ए जो 680 को एब्जॉर्ब करेगा, एक वो क्लोरोफिल ए जो 700 को एब्जॉर्ब करेगा, समझ रहे हो। इसके बेसिस पर बाकी accessory pigment दोनों में बिल्कुल सेम है, तो इसके बेसिस पर उन्होंने कहा कि Photosystems दो तरह के होते हैं, और बिल्कुल सही था ये, बाद में और रिसर्च से ये सब प्रूफ भी हुआ और सभी बॉटनिस्ट ने माना कि हाँ भाई Photosystems दो तरह के हैं जिनका इन्वॉल्वमेंट भी अलग अलग तरह से है, हम आगे मैकेनिज्म में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बताया है देखो कि <clears throat> ये जो फर्स्ट और सेकंड नाम रखा गया ना, ये एक बार NEET में इसी पे क्वेश्चन पूछ लिया कि ये नाम किस बेसिस पर है, तो यहाँ पर लिखा है this is based on the sequence of discovery. जो पहले मिला उसका नाम रख दिया पी एस वन, जो बाद में मिला उसका नाम रख दिया P S two. Not in the sequence in which they function during the light reaction. अब ये क्यों लिख दिया, क्योंकि तुम अभी आगे पढ़ोगे कि जब हम नॉन साइक्लिक एक मतलब एक ई टी एस एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम पढ़ेंगे, उसमें आप देखना पहले पी एस सेकेंड यूज होगा, बाद में पी एस फर्स्ट यूज होगा। तो इसलिए लिखा है कि इनके यूज होने के बेसिस पे फर्स्ट सेकंड नहीं कहा गया, बल्कि इनकी डिस्कवरी के बेसिस पर इनको नाम दिया गया है। ठीक है, the L H C are made up of, किसका बना है देखो L H C, very important, hundreds of pigment molecules bound to proteins. ये Pigments भी ऐसे बिखरे हुए नहीं है एक Photosystem में, सब आपस में चिपके हुए हैं with the help of proteins. कुछ प्रोटीन्स ने उनको बाउंड करके रखा है। छोटे छोटे वर्ड्स हैं, NCERT में क्वेश्चन आ जाएगा। Each photosystem has all the pigments except one molecule of chlorophyll A forming a light harvesting system also called antennae. चाहे कोई भी Photosystem हो उसमें आपको Antennae मिलेगा। दीज Pigments, ये accessory pigment क्या करते हैं, दोबारा उसी बात को रिपीट किया है कि जो एंटीना है ये क्या करता है, make photosynthesis more efficient by absorbing different wavelength of light, जिनको क्लोरोफिल ए एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। And the single chlorophyll A molecule, देखो बार बार इस बात पे ध्यान देना, क्लोरोफिल ए अकेला है, the single chlorophyll A molecule forms the reaction centre, और इसके बेसिस पर Photosystem दो तरह के हैं। The reaction centre is the one which is different in, the reaction centre is different in both the photosystems. तो कैसे याद रखोगे, बहुत आसान है। अगर हम Photosystem फर्स्ट और सेकंड की बात करें तो इनको NEET के एग्जाम में 720 में से नंबर दे दो, जिसके 700 नंबर आए हैं वो फर्स्ट रैंक पर है, जिसके 680 नंबर आए हैं वो सेकंड रैंक पर है। दोनों कोई बढ़िया कॉलेज मिल जाएगा। तो सिंपल सी बात है, जिसके मार्क्स ज़्यादा हैं वो Photosystem 1, जिसके कम है वो 680। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है 700 और 680? ये रिप्रेजेंट कर रहा है नैनोमीटर में वेवलेंथ को। क्लोरोफिल 1 किसको ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है? 700 नैनोमीटर वाली वेवलेंथ को, जबकि ये वा, इसकी एफिशिएंसी 680 पर रुक जाती है, 680 से ऊपर वाले को एब्जॉर्ब नहीं करता। ठीक है, क्लियर। और आप देखो ना, अगर आप क्लोरोफिल का ग्राफ भी देखो तो क्लोरोफिल ए का जो दूसरा पीक, एक तो ब्लू कलर में पीक मिल रहा था, फिर एक रेड कलर में पीक मिल रहा था, तो रेड कलर का पीक यहीं तो था 680 से 700 के बीच में, तो उसी को दो में डिवाइड कर दिया। और आपको ये भी समझ में आया कि हम क्यों कह रहे हैं कि अगर ब्लू और रेड को कंपेयर करो तो रेड में Photosynthesis और ज़्यादा होता है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर जो Chief pigment है वो इस वाली रेंज का है, ना कि इस वाली रेंज का, इसलिए इसको ये मानेंगे कि रेड में Photosynthesis क्या हो रहा है, मैक्सिमम। ठीक है, तो in P S one the reaction centre has an absorption peak at 700 N M, while in P S two it has absorption peak at 680 nanometre. ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को। ये मैंने वैसे Emerson के एक्सपेरिमेंट है नहीं NCERT में, बट बाई चांस ऑप्शंस में मैंने देखा है कुछ <coughs> कभी कभार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आप बिल्कुल शॉर्ट में याद रखना बच्चों। एक्चुअली Emerson क्या कर रहे थे जब अपने एक्सपेरिमेंट कर रहे थे ना, तो उनके दो इफेक्ट बहुत फेमस हैं, एक तो रेड ड्रॉप इफेक्ट और एक एनहांसमेंट इफेक्ट। पूरा नाम है Emerson एनहांसमेंट इफेक्ट। उन्होंने क्या किया था अपने एक्सपेरिमेंट में, मैंने आपको कहा मोनोक्रोमैटिक लाइट यूज़ की थी, सिंगल सिंगल वेवलेंथ, एक एक कलर की लाइट, है ना। तो उन्होंने क्या देखा, जब उन्होंने रे-, जब उन्होंने रेड लाइट दी ना, ओनली रेड लाइट, मतलब आप यूँ समझ लो कि 680 नैनोमीटर के ऊपर वाली ओनली, 680 नैनोमीटर से नीचे की बिल्कुल कोई लाइट नहीं दी, तो अचानक Photosynthesis की रेट बहुत कम हो गई थी। तुम खुद सोचो क्यों हो गई होगी कम, क्योंकि 680 एनएम से ऊपर वाली अगर वो दे रहे हैं तो सिर्फ पी एस वन काम कर रहा होगा ना, पी एस टू तो कहाँ तक एब्जॉर्ब कर सकता है, 680 तक ही कर सकता है, तो वो दे ही नहीं रहे 680 तक की वेवलेंथ, वो सिर्फ उससे ऊपर की दे रहे हैं, तो पी एस वन काम कर रहा होगा, अकेला पी एस वन काम कर रहा होगा, तो कहीं ना कहीं एफिशिएंसी कम हुई होगी, तो Photosynthesis की रेट हो गई थी डाउन। उसको उन्होंने नाम दिया रेड ड्रॉप इफेक्ट। इसी से उनके दिमाग में क्लिक किया कि शायद Photosystem दो तरह के हैं, एक वो जो 680 एनएम से ऊपर काम करता है, एक वो जो 680 एनएम से नीचे या उस पर काम करता है। ओके, और उन्होंने और कंफर्म किया इसको एनहांसमेंट इफेक्ट में। उन्होंने क्या किया, ये जो लाइट वो यूज़ कर रहे थे उसको ऑन ऑफ पैटर्न में दिया, और ऑन ऑफ पैटर्न में भी कैसे दिया, एक बार फार रेड लाइट को दिया तो Photosynthesis मान लो इतनी रेट से हुआ, फिर उसको देना बंद कर दिया, बंद हो गया Photosynthesis. रेड लाइट को दिया तो अगेन सेम रेट पर Photosynthesis हुआ, देना बंद कर दिया फिर डाउन हो गया। और जब दोनों लाइट्स को मिलाकर दिया तो Photosynthesis की रेट बढ़ गई। दोनों लाइट्स से मतलब कि जो 680 एनएम से <coughs> ज़्यादा की लाइट है और जो 680 एनएम से कम की लाइट है, जब वो पूरी वेवलेंथ प्लांट को मिल रही है तो बट ऑब्वियस सारे Photosystems काम कर रहे होंगे, तो Photosynthesis की रेट बढ़ गई। तो उन्होंने नाम दिया एनहांसमेंट इफेक्ट। और इन्हीं सब चीज़ों से ही led to the discovery of photosystem 1 and photosystem 2। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक टेबल बना दिया, आप भी बना लेना। इन दोनों Photosystems में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। तो पहला डिफरेंस तो क्या है, इनका Reaction centre वेरी कर रहा है। दूसरा डिफरेंस आप क्या याद रखोगे, देखो ये वाला पॉइंट ना NCERT में ऐसे डायरेक्टली नहीं दे रखा, बट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं आपको ये मैकेनिज्म में आगे काम आएगा। क्या मतलब है इस पॉइंट का, थोड़ा सा समझ लेना कि अगर मैं क्लोरोप्लास्ट बनाऊं, मान लो ये क्लोरोप्लास्ट है डबल मेम्ब्रेनस, ये इसका ग्रेना है थाइलेकॉइड्स, ये स्ट्रोमल लैमेली है, ये फिर से ग्रेना है। तो हमेशा ध्यान रखना जो फर्स्ट रैंकर है, जो पी एस वन है, वो तो हर जगह प्रेजेंट है, यहाँ पर ग्रेना पर भी है और यहाँ स्ट्रोमल लैमिला पर भी है। जो येलो कलर से बना रही हूँ मैं, Photosystem 1 है, वो कहाँ है, वो ग्रेना पर भी है और वो स्ट्रोमल लैमिला पर भी है। तो जो पी एस वन है it is present at granal lamellae यानी कि ग्रेना, as well as at stromal lamellae, दोनों जगह है। लेकिन जो पी एस सेकेंड है उसके लिए हम कोई दूसरा कलर ले लेते हैं। जो पी एस सेकेंड है ना बच्चों, वो इस लैमिला पर नहीं होता, वो सिर्फ इस ग्रेना में होता है। और ग्रेना में भी कहाँ होता है, ये जो ग्रेना की एक्सपोज साइट्स हैं उन पर तो कब्जा कर रखा है फर्स्ट रैंकर ने, तो सेकंड रैंकर ने कहा ठीक है भाई मेरे को जहाँ जगह मिलेगी वहीं आ जाता हूँ। तो ये इन छुपे हुए रीजन्स में है, जो ग्रेना के अप्रेस्ड रीजन्स है ना, अप्रेस्ड यानी छुपे हुए रीजन्स, इन्हीं मेम्ब्रेन्स पर पी एस सेकेंड होता है। देखो ल्यूमेन में तो कभी मत बनाना, ल्यूमेन में नहीं होते Pigments, कहाँ होते हैं, मेम्ब्रेन पर होते हैं। तो जो पी एस सेकेंड है वो कहाँ है, ओनली एट ग्रेनल लैमिली, सिर्फ कहाँ पर है, ग्रेना या ग्रेनल लैमिली, एक ही बात है, ग्रेना कह दो चाहे ग्रेनल लैमिली कह दो इसको, ठीक है। और अगर हम इन दोनों में देखें तो पी एस वन तो कहाँ है, ग्रेनल लैमिली के एक्सपोज्ड रीजन्स पर, एक्सपोज्ड रीजन्स पर, या ऑप्शन में एक बार जब क्वेश्चन आया था तो उसमें लिख रहा था नॉन अप्रेस्ड रीजन, जो दबा हुआ रीजन नहीं है। भाई फर्स्ट रैंकर है तो वो तो एकदम, वैसे तो फर्स्ट और सेकंड में कोई खास फर्क नहीं है, बट फिर भी वो जो फर्स्ट है वो नॉन अप्रेस्ड रीजन पे एकदम एक्सपोज जगह पर प्रेजेंट है, लेकिन जो सेकंड है वो कहाँ पर है, वो ग्रेना के अप्रेस्ड रीजन पे है। कहाँ पर है, अप्रेस्ड रीजन पर है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा है टेबल में, पी एस वन की लोकेशन लिखी है कि पी एस वन ग्रेना पर भी है, लैमिला पर भी है, जबकि P S two absent on stromal lamellae. अभी आएगा NCERT में आगे पॉइंट आएगा लाइट रिएक्शन के मैकेनिज्म में, बहुत काम का पॉइंट है, ठीक है। और ग्रेना में भी क्या फ़र्क है कि जो पी एस वन है वो तो एक्सपोज्ड रीजन पर है और जो पी एस टू है वो छुपा हुआ है अप्रेस्ड रीजन में, दबे हुए रीजन में, ठीक है। और थर्ड जो डिफरेंस है जो हम नेक्स्ट सेशन में समझेंगे कि जब हम पढ़ेंगे कि जब लाइट रिएक्शन होती है ना तो उसके दौरान एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलती है, तो एक तो साइक्लिक होती है, एक नॉन साइक्लिक होती है, जेड स्कीम की तरह। तो अभी मैंने आपको एक डायग्राम दिखाया था, वो जेड स्कीम का डायग्राम था, इसमें सेकंड और वन दोनों यूज हो रहे हैं ना, बट जो ये तो है नॉन साइक्लिक, नॉन साइक्लिक इसलिए क्योंकि इसमें यहाँ से कुछ इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, वो लौट के वापस घर नहीं आते, तो वो नॉन साइक्लिक होता है। जबकि एक हम पढ़ेंगे साइक्लिक स्कीम, तो साइक्लिक स्कीम में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकल के वापस अपने घर आ जाते हैं, तो इस साइक्लिक स्कीम में सिर्फ फर्स्ट ही यूज होता है। तो क्या मैं ये डिफरेंस लिख सकती हूँ कि जो Photosystem फर्स्ट है जो हर जगह है वो साइक्लिक एंड नॉन साइक्लिक दोनों सिस्टम्स में यूज होता है, लेकिन जो सेकंड है उसकी ज़रूरत सिर्फ कब पड़ेगी, non cyclic electron transport system में, ठीक है, क्लियर। तो ये आपको तीनों डिफरेंसेस याद रखने हैं जो आपको कल नेक्स्ट सेशन में लाइट रिएक्शन का मैकेनिज्म समझने में मदद करेंगे, ठीक है। ये हुआ आपका कंप्लीट फोटोसिंथेटिक एपरेटस, जो मशीनरी है Photosynthesis की, कि मीजोफिल cell, मीजोफिल cell के अंदर क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अंदर थाइलेकॉइड्स, थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन पर Photosystems, ना सिर्फ थाइलेकॉइड पे बल्कि स्ट्रोमल लैमेली पर भी। हर Photosystem में एक Chief pigment है, that is Reaction centre, that is chlorophyll A. उसको सराउंड कर रखा है accessory molecules ने, that is Antennae, जिसमें आते हैं क्लोरोफिल बी, ज़ैंथोफिल्स, कैरोटिनॉइड्स, जो क्या करते हैं, अलग अलग वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। किसको दे देते हैं? Reaction centre को। ये देखो, ये वाला डायग्राम है क्या, इसमें दिखाया था क्या ये चीज़ जो NCERT में है? ये एरो पता है किसको दिखा रहा है? ये एरो दिखा रहा है इलेक्ट्रॉन्स को। जब इतनी सनलाइट आ जाएगी, फोटोन यानी सनलाइट, जब इतनी सनलाइट आ जाएगी कि क्लोरोफिल ए को भी मिल रही है और इनने भी एब्जॉर्ब करके अल्टीमेटली इसको दे दी, तो होता क्या है बेसिकली, क्लोरोफिल ए के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, वो एक्साइट हो जाते हैं और क्लोरोफिल ए अपने कुछ इलेक्ट्रॉन्स लॉस कर देता है। भाई अगर ये एक मॉली, ये अगर एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है, इसमें कार्बन हाइड्रोजन एटम सब है, तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन भी तो होंगे ना उनके स्ट्रक्चर में। थोड़ी केमिस्ट्री लगाओ यहाँ पे। तो जो भी इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आप पढ़ते हो ना मेटल्स में कि जब लाइट गिरती है तो इलेक्ट्रॉन्स अपने शेल को लूज करके चले जाते हैं, तो बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर होगा। Loss of electron is called oxidation. तो वैसा ही हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि जब क्लोरोफिल ए को सफिशिएंट लाइट मिल जाएगी तो इसके इलेक्ट्रॉन्स एक्साइट हो जाते हैं एंड लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, उससे एक इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो शुरू हो जाता है, that is called E T S, electron transport system. In electrons को पहले कोई और पकड़ता है, फिर कोई और पकड़ता है, फिर कोई और पकड़ता है, इस तरह एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम चलता है। ये जो लिखा है प्राइमरी एक्सेप्टर, इसके बारे में पढ़ेंगे कल के सेशन में कि लाइट रिएक्शन बेसिकली किस तरह से होती है। ठीक है, अच्छे से समझ में आ गया। इसको एक बार फिर से NCERT से पढ़ लो। ये चैप्टर आप सिर्फ NCERT पे नहीं छोड़ सकते, आपको इस चैप्टर के खुद के नोट्स बनाने पड़ेंगे बच्चों, तभी आपको ये बाद में जब आप रिवाइज करोगे तो समझ में आएगा, क्योंकि NCERT में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये। तो मैं यही सजेस्ट करूँगी आपको कि इस चैप्टर के एटलीस्ट साथ साथ में नोट्स बनाते हुए चलना है। ठीक है, नोट्स अवेलेबल हैं Team Competishun App पर, वहाँ पर आप इन नोट्स को देखकर अपने नोट्स बना सकते हैं। ठीक है, ओके, गुड बाय।